श्री रेप्तित्रिपुरा जी दन्यवा चार दन्यवा चार शार में और जुन मुंडा जी ने जो एमेंडमेंट बिल लाए दालंग ट्राइब को स्विडोल ट्राइब में इंक्लूशन के लिए मैं इन फेबार में बोलने के लिए मैं खारा हूँ सर मैं में चर्चा में जाने से पहले मैं त्रिपुरा का थुरा से इतियास में दोराना चाहता हूँ यहां बहुत सरे एमपीस ने पूरा इंडिया में ट्राइबल के बारी में चर्चा किया मैं भी बतना चाहता हूँ कि त्रिपुरा में भी चैविल लुगों का उसी हाल है लेकिन मैं ये भी बोलना चाहता हूँ एक समय ऐसा था कि जो अभी ट्राइमेल या जन जती हम लोग बोलते हैं त्रिपुरा में 183 राजयों ने राज किया पहले और भारत जब शादिन हुआ उस समय त्रिपुरा एक शादिन राजयों के तोर पे उस समय इंडिया से अलग था 1949 में त्रिपुरा इंडिया के साथ मार्च किया और उसी दिन से अभी त्रिपुरा इंडिया का एक स्टेट के रूप में इंडिया में हूँ जैसे के 1949 के बाद 1971 तक अगर दिखा जाए बांगलादेश जो फ्रिदम के लिए जब मोव्मेन चल रहा था 50 से 51 से लेकर 71 तक बांगलादेश से बहुत माईग्रेंट त्रिपुरा में हुआ और जहाँ जन जती संखा एक समय 80 से 85 परसेंट था वो कम होते होते अभी सिर्फ 31 परसेंट हो गया त्रिपुरा में अभी 19 कम्यूनिटी है त्रिपुरा में और 19 कम्यूनिटी में कुकी कम्यूनिटी भी एक है लेकिन उसमें अभी जो बिल लाया गया दालोंग जो ट्राइफ है ये दालोंग जो समुदा है ये खुद को कुकी बोलने में ये राजी नहीं है क्यूंकि उहा का रिजियनल जो लेंग्वियज उसमें कुकी का मतलब होता है उन्सिबिलाइस्ट तो इसलिए ये लोग बहुत सालू से इन लोगों का मांग था कि इन लोगों का अलाग एक स्टेडाज दिया जाए और सिडिल ट्राइफ में भी इन लोगों को इंक्लोर किया जाए त्रिपुरा सरकार ने खास करके बिजिपी सरकार जब से त्रिपुरा में आये 2018 से हाम लोगों ने जन जत्तियों के बिकास के लिए काम करना शुरू किया एक समय ये भी देखा गया यहाँ कॉंग्रेजों का साथियों ने एक दो साथियों ने खास करके प्रदोर बदलोई जी और जम्मु कस्मिर से मासुदी जी इन्होंने भी चर्चा में बाग लिया और बहुत शरी उधारन इन्होंने भी दिया मैं बोलना चाहता हूँ अगर कॉंग्रेज और बाकी जितना भी सरकार केंद्रों में हो या तो त्रिपुरा में अगर शुरू से इस विश्वई को गमिर्टा से देखता तो और बहुत साल पहले ये काम हो सकता था लेकिन त्रिपुरा में सिर्फ 2018 से बिजिपी चार साल हो गया बाकी 25 साल त्रिपुरा में कम्नियूस्ट का ससन था उससे पहले भी और बाकी कांग्रेस का राज था लेकिन कभी भी CPM हो या कंग्रेस हो कभी भी जन्जतियों का बिकेस के लिए काम नहीं कि तो इसलिए एक समाई त्रिपुरा में ये मांग भी उठा के 1949 में हम लोग इंदिया के सार मार्ज किया था, लेकिन ये बूल था, और इसलिए ये भी मांग उठा था, के हम लोग फिर अलग होंगे, तो आभी भी सर, तृपड़ा में कुछ लोग, आभी कोई तृप्डा लेन के लिए, कोई ग्रेटा तिप्रा लेन के लिए ये भी मांग आ रहा है ये क्यों हो रहा है ये जो कॉंग्रेस और बाकी जितना भी दल तिप्रा को ससन किया इन लोगों का गलत जो पुलिसी था उसके वज़से हुआ मैं दन्यमाद देना चाहता हूँ मन्दिय प्रधैन मुंत्री जी को और अर्जुन मुंडा जी को ये बिल लाने के लिए और खास करके राज्यों सरकार बिपलब देव जी की नेत्रितों में जो राज्यों सरकार आवे काम कर रहे है वहाँ क्योंकि रज्यों सरकार ने इससे पहले एक फिल स्टाडी किया और इस डाललंग कमुनिटी के बारे में रिशर्च किया और इसमें जो रिपूर्ट आया दिखा गया कि डाललंग कमुनिटी में सिक्सित का जो संख्या है वो बहुत सार एकमिन बहुत ज्यादा है और तपिर गाउजी ने ये भी बोला कि एक ठंगा दालोंग जी को कल्चर और इनका कल्चर की छेत्र में इनका जो युगदान उसके लिए पदमस्री ओड भी दिया गया तो ये अच्छया उद्यूख है और सार मैं ये बोलना चाहता हूँ कि ट्रावल वेलफेर के लिए देवलेप्मेंट के लिए और भी कदम उठाना चाहिए क्योंकि त्रिपुरा में जो ट्रिटी एडिसी तपिर गाउजी ने भी बोला वहाँ ट्रिटे शिस्टेम जो पंचेत में तेहत वो फान दिया जाता है और ट्रिटी एडिसी में वो नहीं दिया जा रहा है तो 125 जो कंस्टिटिशन जो एमेंडमेंट वो भी पेंडिंग बहुत बहुत धन्यवाद रेउती जी वो देखना चाहिए बहुत बहुत हैं सुबा जी